हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बैक टू मैं यूटूब चैनल वैशनवी फ्री एजूकेशन क्लासे फ्रेंड्स जल्दी से सभी लोगों को जोड लीचे फिर हम अपनी क्लास स्टार्ट करते हैं एकदम धुवाधार तरीके से हां बताइए जल्दी से जल्दी से जुड़ जाएए सभी लोग तो फ्रेंड्स आज हमें पढ़ना क्या है आज हमें पढ़ना है उन्नीशमी शताबदी की कला ठीक है इसके पहले हमने थियोरी वाली बहुत सारी कलासे कम्प्लीटली पढ़ी है आप आराम से जाकर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर जाएंगे तो वहाँ प सभी को गुड मॉनिंग गुड मॉनिंग चलिए स्टार्ट करते हैं हाँ चलिए सभी लोगों की बहुत requirement थी कि मैं थियोरी वाली कलास मत बंद करिये हाँ अच्छा लगा कि चलो बच्चे हैं तो हाँ पढ़ना चाहते हैं पढ़ना चाहते हैं बच्चे हाँ चलिए स्टार है और आज का जो टॉपिक है अपना वो है 19th सवबदी की कलाव ठीक है है हां चलिए फिर करें स्टार्ट चलिए स्टार्ट करते हैं पहला पॉइंट आता है पहला जो टॉपिक आता है हमें पढ़ना है और इसके अंतरगत प्रभाववाद क्या पढ़ना है प्रभाववाद जिसे हम इंग्लिस में बोलते हैं impressionism ठीक है तो प्रभाव वात को इंगलिस में क्या कहते हैं impressionism ठीक है पहला point आता है आधनिक चित्रकला का प्रधान केंद्र क्या है क्या था आधनिक चित्रकला का जो प्रधान केंद्र था वो क्या था वो France था देखे सबी लोगों को बहुत problem होती थी ये वाद जितने भी हैं सभी को बहुत प्रॉब्लम होती थी इनमें सभी लोग बोलते थे कि मैं इसको करवा दीजे करवा दीजे तो देखिए अब आपके सामने हो रही है क्लास तो सभी लोगों को एट कर लिया करिए ठीक है तो क्या है आधुनिक चित्रकला का प्रिधान केंद्र कौ ठीक है देखिए ये चित्र बना हुआ है देखने में बहुत प्यारा लग रहा है देखते हैं आगे क्या है इस चित्र में दिखाया गया है बासुरी वाला दाव फाइपर ठीक है कब बना है अठारा सो चाचट में बना है और किस माध्यम में बना है तेल रंग से बना है औ एड़र माने कौन है एड़र माने ठीक है तो एक बार फिर से देख लीजिए ये बांसुरी वाला चित्र किस में बना है तेल रंग में बना है रखा गया है लंदन में सौरी पेरिस में आगे देखते हैं आज आता है उनीशमी सताबदी में आधुनिक चित्रकला का जन्म हुआ आधुनिक चित्रकला का जन्म किस से माना जाता है प्रभाववाद से इंप्रेस नजम से ठीक है फिर पूछा जा रहा है प्रभाववादी चित्रकार का जो मुख्य विशय था वो क्या था वो था वात वातावरण पर और प्रकास पर आगे चलते हैं प्रभाववाद का जन्म कहां पर हुआ है फ्रांस में हुआ है और उनका विशय क्या था वातावरण और प्रकाश ठीक है फिर आता है माने द्वारा आता है पॉइंट माने द्वारा सुरू की गई शैली जिसमें छाया प्रका एवं इस थूलत्त का एहसास कराये गया है उसे परंपरावादी समिक्षिकों ने क्या कहा है प्रभाववाद ठीक है समझके आगे बढ़ें चलिए आगे बढ़ते हैं आगे आता है माने का जन्व कब और कहां हुआ था तो कब हुआ था 23 जन्वरी को 1832 एस्वी में हुआ था किसका जन्व माने का और कहां पर हुआ था फ्रांस की राजधानी पैरिस में ठीक है फिर नेक्स्ट पॉइंट आता है प्रभाववाद का प्रथम चित्र कौन सा था फस्ट चित्र पूँच रहा है ये था सूर्योदय का प्रभाव बहुत इंपॉर्टेंट है जो फस्ट और लास्ट चीज होती है ये बहुत इंपॉर्टेंट होती है तो पहली चीज पूछिए इसमें प्रभाववाद का फस्ट चित्र कौन था तो ये था सूर्योदय का प्रभाव ठीक है आगे बढ़ते हैं बोल रहा है प्रभाववाद के जनक कौन है तो ये हैं क्लोध मोने कौन है ये क्लोध मोने है पूछ रहा है सूर्योदय का प्रभाव इंप्रेशन सन्राइज का चित्र कार कौन है कौन है ये क्लोध मोने है और ये ही सबसे पहला चित्र है जो प्रभाववाद में बनाया गया था समझे आगे बढ़ें चलिए आगे बढ़ते हैं आगे आता ह प्रभाववादियों की प्रथम चित्र प्रदर्शनी पैरिस के नडार फोटो सहलून में कभी थी 1874 इसवी में इसकी प्रभाववादियों की पहली प्रदर्शनी कहां लगी थी पैरिस में लगी थी कहां पर नडार फोटो सहलून में और कब लगी थी 1876 में फिर आता है 1869 में माने का सरप्रिथम जो चित्र था वो था शराबी दा एपसिंथ ड्रिंकर इसका जो माध्यम था क्या था इन्होंने तेल माध्यम में बनाया था पूच लेगा यही जो यह इंग्लिस में लिखा है इसी को हिंदी में लिखके बोल देगा एपसिंथ ड्रिंकर यह किस ने बनाया है तो क्या होगा राइट आंसर माने ने बनाया है और हिंदी में भी बोल सकता है शराबी किस ने बनाया है माने ने किस माध्यम में कैनवास पर तेल से ठीक है समझ गए होंगे फिर आता है शराबी एपसिंथ टिंक डिंकर यह चित्र है किसका माने का है वही चीज रिपीट हो रही है आगे आता है त्रण पर भोजन बहुत पूछा जाने वाला क्वेस्चन है बेटा त्रण पर भोजन किसने बनाया है माने ने ठीक है आगे बढ़ते हैं वर्स 1863 हीसवी का तेल माध्यम से कैनवास पर बना माने का प्रशिद चित्र क्या है त्रण पर भोजन दा लंच हून ऑन दा ग्रास ठीक है यह कहां पर रखा गया है इस टाइम पर पैरिस में तो त्रण पर भोजन कहां रखा गया है पैरिस में बनाने वाले कौन है माने है और किस माध्यम में बना है तेल के माध्यम में ठीक है केवल इतनी बात आगे आगे बोल रहा है दलचन इंदा स्टूडियो 1868 में बना है तेल के चितका वही चीज बोल दी है नीचे अलग से तो किसने बनाया है माने ने ठीक है देखिए एक ही पॉइंट को चार-चार बर पढ़ेंगे न तो दिमाग में बिल्कुल से सेट होना पढ़ेगा सेट ना भी होगा तब भी होना पढ़ेगा हम लोग ना जिद्धी मन के पढ़ना है हम लोगों को कि कब तक नहीं आएगा देमाग में एक ना एक दिन तो सेट होना ही पढ़ेगा हमारे देमाग में इसको क्यूंकि हमें शेलेक्सन लेना है अपने हाथ में सर्विस लेटर लेकर आना है है ना चलिए आगे बढ़ते हैं माने कि दा डेड क्राइस्ट एंड दा एंजिल्स कब बना है 1864 TCV में इसका शीर्सक तेल ये मतलब बना किसमे है तेल चित्र में बना है और ये सुरक्षित कहां किया गया है तो ये न्यू यॉर्क अमेरिका में रखा गया है पूछा जाएगा दा डेड क्राइस्ट एंड दा एंजिल्स किसका चित्र है ये है माने महोदय का किसका है ये माने का चित्र है कब बना 1864 में किस माध्यम में तेल में और रखा कहां गया है न्यू यॉर्क में आगे बासुरी बासुरी बाला दफाइफर ये चित्र किसका है उपर पढ़ा है अभी हमने माने का है कब बना 1873 में ठीक है एक मिनट को ये भूल जाएंगे 1873 में बना लेकिन ये मत भूलीगा कि बासरी वाला है किसका ये है माने का ठीक है बढ़ें आगे शलिए बोल रहा है ओलंपिया बहुत बहुत बहु पॉइंट पता नहीं कौन सा पॉइंट आपके एकजाम में आजा़ा और आपको पता भी नहीं चुलेगा इसलिए थीओरी चितनी पढ़ाई है बहुत अच्छे से पढ़ लीजेगा और चार-चार बार पढ़ लीजेगा जितना आपको टाइम मिले उतनी बार पढ़ ठीक है इस्त्री की लेटी हुई आकरती किसमें दिखाए गई है ओलंपिया में और ये किसकी है ये वैश्या है क्या दिखाए गया इसमें वैश्या है आगे next point आता है Edward Mane का तेल चित्र Spanish guitar player बहुत important पूछेगा Spanish guitar player किसका है माने का है किस माध्यम में बना है तेल माध्यम में बना है और the Spanish singer ये किसका है ये भी माने का है ठीक है structure कहां किया गया है इसको रखा गया है New York कहां पर New York में रखा गया है ठीक है चलो चलो बस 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 एक सेकेंड चलो ठीक है आता है सन 1882 इसमी का तेल चित्र है फोली ये बन्जैन बर्जेर का मदीरा गया है क्या है आबार एड़ दा फॉलेस बर्गयर मतलब बर्जर तो किसका है ये माने का चित्र है ठीक है अगे बढ़िए आगे बढ़ते हैं आगे आता है जार्ज मूर का व्यकती चित्र किसकी कृती है बहुत पूच्छा जाने वाला है किसकी है ये माने की है ये ये माने की है Old Musician कब बना 1862 में किस माध्यम में कैनवास पर तेल रंग से है और इसको जो मतलब रखा कहा गया है इसको अमेरिका के वासिंगेटन में रखा गया है किसको Old Musician ठीक है और ये चित्र है किसका Old Musician किसका चित्र है ये एद्वार माने का है ठीक है फिर आता है रुएन का गिर्जागर बहुत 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 ज़्यादा इंपोर्टेंट है रुएन का गिर्जागर किसने बनाया है ये मोने किसने मोने ने ठीक है चलते हैं आगे प्रभाववादियों में सबसे प्रभाववादी कलाकार कौन है ये हैं मोने कौन है क्लोध मोने फिर पूछे जा रहा है क्लोध मोने का जन्म कब और कहा होता है इनका होता है 14 नमबर 1840 को कब 14 नमबर 1840 को कहां सुरक्षित है कहां पर हुआ है इनका जन्मा पैरिस में हुआ है फिर आता है सूर्योदय का प्रभाव नामक चित्र को मोने ने कब बनाया था ये बनाया था 1872 सुर्योदय का प्रभाव किसका है मोने का है अभी पीछे पड़ चुके है ठीक है बेटू चलो आगे मोने का प्रशिद चित्र सूर्योदय का प्रभाव वर्तमान में कहां सुरक्षित है म्यूसी मार्मोटम गैलरी पैरिस में कहां पर है ये पैरिस में है फिर पूछा जा रहा है अस्वीकृत कलाकारों की प्रदर्शनी 1863 में एर्गर माने का कौन सा चित्र प्रदर्शित किया गया था मतलब इस प्रदर्शनी में कौन सा चित्र प्रदर्शित किया गया था तो घास पर जल पान बहुत इंपॉर्टेंट है घास पर जल पान किसका है ये है माने का है चित्र और इसको अस्वीकृत कलाकारों की प्रदर्सनी 1863 में प्रदर्सित किया गया था ठीक है पेंटर ओफ सीरीज किसे कहा जाता है किसे कहते हैं पेंटर ओफ सीरीज ये मोने को कहते है फिर आता है प्रभावबाद के मुख्य चित्रकार कौन थे ये क्लोद मोने थे प्रभावबाद के मुख्य चित्रकार कौन थे ये क्लोद मोने थे ठीक है आगे चले तो बात आती है Water Lily मतलब कुमुदनी के फूल नامक पेंटिंग श्रंखला किसके द्वारा बनाई गयी थी ये बनाई गयी थी मोने के द्वारा किसके द्वारा मोने के घास के धेर हैस टॉक्स चित्र माली का चित्र करने वाले कलाकार पूछ रहे हैं कौन है ये मोने ने बनाया है घास के धेर फिर पूछा जा रहा है टैम्ष नदी के द्रश्च चित्र किसने बनाए है? बनाए है मोने ने आगे बढ़ते हैं मई 2014 में मोने द्वारा चित्र कुमुदनी के फूल चित्र प्रिस्टीज की नीलामी में कितने रुपे में भी की थी? ये 2.7 करोन डालर में भी की थी कौन? कुमुदनी के फूल किसने बनाई है? मोने द्वारा आगे बढ़ते हैं आगे आता है मुले रूज क्या है? ये मदिराले है, कैबरेट है फिर पूछे जा रहा है मुले रूज, मावलिन रूज के इनहीं मतलब की ये भी बोलते हैं मुलिन रूज, ठीक है? ये कब बना है? अठारा सो इंक्यानबे में इसवी में लीथोग्राफिक पोस्टरों की डिजाइन किसने बनाई थी? तो ये बनाई थी तुलुज, लॉत्रे ने किसने? तुलुज, लॉत्रे ने किस प्रभाववादी चित्रकार ने चित्रों को विज्यापन में परियुक्त किया था? किसने? लॉत्रे ने आगे लीथोग्राफिक पोस्टरों के लिए कौन फेमस है? लॉत्रे सैलोन, दस्तैलोन क्या है? ये सैलोन का आरंब 1666 में हुआ था, यह Academy of Fine Arts पैरिस की वार्से कलाब प्रदर्सनी थी, क्या थी ये? प्रदर्सनी थी, ठीक है? फिर आता है दकिस, नमक मूर्ति के मूर्तिकार कौन है? ये रॉन्दा है, जो की कौन है? ये प्रभाववादी है, रोंदा ने क्या बनाया है? दकिस, ठीक है? आगे बढ़ते हैं, नीचे वालब ज़्यादा बढ़ा है, इसी को पढ़ते हैं, अब दिखेगा आ रहा है फ्रेंच मूर्तिकार रोंदा, 1840 से 1917 इसवी में, द्वारा निर्मित संगमर्मर मूर्ति है, दकिस, कहां पर प्रदर्शित की गई है? ये रखी गई है, पैरिस, फ्रांस में और बनाया किसने है? अभी हमने पढ़ा है, रोंदा ने, ठीक है? आगे दा थिंकर बहुत पूछी जाने वाली है, दा थिंकर नामक प्रशिद कान से प्रतिमा पूछा जाएगा दा थिंकर कैसी है? कान से प्रतिमा है, बनाया किसने है? रोंदा ने, ठीक है? रोड़िन भी बोल देते हैं कहीं कहीं पर आगे बढ़ें, चलिए बढ़ते हैं आगे, नेक्स्ट क्वेस्टन की तरफ, चलिए देखिए जो सुपाटेट की तयारी कर रहे हैं या फिर जो सुपाटेट की तयारी कर रहे हैं और जो यूपी टेट जूनियर में सस्टी बगेरा का सबजेक्ट चुने हुए हैं, उनके लिए एक सिरीज स्टार्ट की है, हिस्ट्री की, अभी हिस्ट्री चलेगी, फिर जब ये हिस्ट्री कम्प्लीट हो जाएगी, फिर उसके बाद जियोग्रॉफी बगेरा, ये सब कम्प्लीटली हम पढ़ा देंगे, आप लोगों को questions चल रहे हैं, questions, तेली कल से हमने स्टार्ट कर दी है, कल रात में हुई थी आठ बजे क्लास, तो सभी लोग आठ बजे जुड़ा करें, ठीक है, जिनको यूपी टैट, सुपर टैट, जिसमें मतलब SST आती है, इतिहास, SST मतलब इतिहास, हिस्ट्री आती है, तो उनके लिए मैंने क्लास स्टार्ट कर दी है, ठीक है, तो आठ बजे जरूर जुड़ा करें, क्वेश्चन करवा रहे हैं हम, ठीक है, जो सीधे एक्जाम में छपने वाले हैं, ठीक है, यह होगे उनके लिए बात, और यह है अपनी क्लास, चल रहे हैं अगे, दा वाकिंग मैन, दा वाकिंग मैन, फ्रांसीसी मूर्तिकार, अगस रॉडिन द्वारा निर्मित, एक कान से मूर्ति है, जिसका निर्मार 1870 से 1878 इसवी के मत किया गया था, वर्तमान में यह कहां सुरक्षित है, तो यह नेशनल गैलरी ओफ आर्ट वासिंगटन डीसी, अमेरिका में, कहां पर, अमेरिका में है, फिर पूछा जा रहा है, कौन अबरिल, यह चित्र किसने बनाया है, किसने बनाया है, लॉत्रिक ने, ठीक है, तो यह बात हो गई, यहां तक आगे बढ़ते हैं, आगे चलते हैं, सलोंदा, रिफ्यूजिस, बहुत पूछे जाता है, तो सलोंदा, सलोंदा, रिफ्यूजिस, यह क्या था, यह 1863 इसवी मे पेरेस के सलोन के आधिकारिक जूरी द्वारा अस्विकृत किये गए चित्रों की एक प्रदर्शनी थी आगे किस कलाकार ने पैस्टल रंगों तथा गतिशील फोटोग्राफिक आकरतियों के द्वारा चित्र निर्मार किया था एदगर देखाने ठीक है यह हो गया आगे बढ़ते हैं अरे यह तो सुब्रों से स्टार्ट करना पड़ेगा चलिए कर लेते हैं बस एक सेकंड एक सेकंड कहां गया यही चल रहा था हां कहां तक पड़ लिया था हमने यह नहीं बना रहा यह देख लिया था कहां से देखना था यह भी हो गया था कि यहां तक हो गया था यहां से स्टार्ट करना है ना तो पूछ रहा है पैस्टल रंगों द्वारा बहले नर्तकीयों का तरित चित्रन किस ने किया था ये किया था एडगर देगा ने फिर बोल रहा है एडगर देगा द्वारा आफ्टर दा बाथ वूमेन ड्रोईंग हर सेल्फ ग्रती में कौन सी तक्नीक का प्रियोग किया गया तो ये पेस्टल टेक्नीक का इसमें यूज किया गया था ठीक है आगे यथार्थात्मक प्रभाववादी रियलिस्ट इंप्रेसनिस्ट किस कलाकार को कहा जाता है ये कहते हैं एडगर देगा को फिर आता है बले रिना मूर्ती किसके द्वारा बनाई गई थी ये देगा की द्वारा नेशनल गैलरी ओफ आर्ट वासिंगिटन में सुरक्षित लिटल फॉर्टीन इयर ओल्ड डांसर 1889 से 1881 इसवी नामक वैक्स मूर्ती के मूर्तिकार कौन थे तो ये थे एडगर देगा ठीक है आगे बढ़ते हैं आर्जन तोयल में नाव की सेर पूंच रहा है आर्जन तोयल में नाव की सेर किसकी रचना है माने की है फिर बोल रहा है जापानी छापा चित्रों का विशेस महात्व है किस में प्रभाववाद में उकियो ए ये जापान की छापा कला है ये पानी स्याही प्रिंट है, बहुत confusion होता है, important भी ये पूछा भी जाता है, उकी ये क्या है, ये छापा कला है, सुमी ये क्या है, ये स्याही प्रिंट है, ठीक है, आगे बढ़ते हैं, आ जाता है, ग्रिफोन वाली इसनान मगना यूटी, किसका चित्र है, आग्योस्त रैनबा का, अगस्त रैनबा का है, ठीक है, क्या है ये, ग्रिफोन वाली इसनान मगना यूटी, ठीक है, विख्यात चित्र, इसनान मगना यूटीयां के चित्रकार कौन है, यही है, अगस्त रैनबा, ठीक है, बूसे का चित्र है, डाइना का इसनान, बहुत पूछा जाने वाला question ह बूजे का चित्र क्या है डाइना का स्नान इसको बार बार किकस ने किया था ये किया था अगस्त रेंवा ने फिर पूछ जाएगा नियूड किसका चित्र है ये रेंवर का चित्र है ठीक है आगे बढ़ते हैं आता है 1910 इसवीब का कैनवास पर बना रैन्वा का तेल चित्र न्यूड वर्तमान में कहां सुरक्षित है नेशनल म्यूजियम आफ सर्विया बैल ग्रेड में पिर आता है गिवर्टी के गेट्स ओफ पेराडाईस के जवाब में गेट्स ओफ हेल का स्रजन किस आधनिक यूelnिक मूर्तिकार ने किया था किस ने किया था रौदा ने किया था किस ने रौदा ने ठीक है आगे बढ़ते हैं तो लास्ट पॉइंट जो आता है इसका प्रभ में इसको सुरक्षित कहां किया गया है? बर्लिन, जर्मनी में किया गया है ठीक है? चलिए आगे बढ़ते हैं प्रभाववाद यहां से कम्प्लीट हो जाता है अब आता है नव प्रभाववाद क्या आता है? नव प्रभाववाद जिसे हम Neo Impressionism कहते हैं अभी तक हम प्रभाववाद पढ़ रहे थे, अब जो नव प्रभाववाद है, उसको देखते हैं, यह है क्या, आखिर यह कहां से आया, कैसे हुआ, ठीक है, तो अब हम इसके बारे में देख लेते हैं, बहुत अच्छे से पढ़ेंगे, आता है, नव प्रभाववाद शब्द प्रियोग सबसे पहले किसने किया था, 1866 इसवी में फ्रांसीसी कला समिक्षक फैलिक्स फैनियोने, किसने, फैलिक्स फैनियोने, ठीक है, देखिए तीन प्रकार के प्रभाववाद हैं, पहले आता है नॉर्मल प्रभाववाद, फिर आता है नव प्रभाववाद, फिर तीसरा आता है उत्तर प्रभाववाद, ठीक है, तो हमने प्रभाववाद कम्प्लीट पढ़ लिया है, अब पढ़ रहे हैं नव प्रभाववाद, ठीक है, तो नव प्रभाववाद शब्द का प्रियोग सबसे पहले किस ने किया था, ये इस शित्र में दिखाया गया है इसनान इस्थल. क्या दिखाया गया है? इसनान इस्थल बाथर्स at S9 से. ठीक है? जर्ज सोरा ने बनाया है. आगे देखते हैं नौ प्रभाववाद का जनक किसको कहते है? तो जर्ज सोरा को कहते हैं. नव प्रभाववाद का प्रथम चित्र इसनान इस्थल 1884 ECB में बनाए था किसने चार्ज सोरा ने देखें नव प्रभाववाद का प्रथम चित्र कौन है इसनान इस्थल है और अभी अभी हमने पढ़ा था प्रभाववाद का जो पहला चित्र है वो क्या था करिए चल्दी से फटाक से कमेंट जो प्रभाववाद का फ़स्ट चित्र था कौन था? अच्छा ठीक है हम बताते हैं प्रभाववाद का जो पहला चित्र था वो था सूर्योदय का प्रभाव और नो प्रभाववाद का जो पहला चित्र दिखा रहा है वो इसनाद इस्थल दिखा रहा है और इसको किसने बनाया है जाजसोरा को बनाया है जबकि सूर्योदय का प्रभाव है वो किसने बनाया था वो कलोद मोने ने बनाया था ठीक है, revision हो गया आगे बढ़ते हैं, प्रख्यात चित्र सरकस के चित्रकार कौन है ये है सोरा बिंदु वादी कलाकार कौन था ये सोरा था बिंदु चित्रन पद्दती आरंभ करने वाले कलाकार का नाम ये है सोरा आगे चलते हैं ला ग्रेंडे जैपते दीप पर एक रवीवारी अपरान्य ये रचना किसकी है ये सिवरा की है ठीक है इसी को सिवरा भी बोल देते हैं इसी को सिवरा भी बोलते हैं ला ग्रेंडे चैपते दीप पर एक रवीवारी अपरान जो है ये किसकी रचना है सिउरा की है फिर बोल रहा है पेंटिंग is the art of hollowing at surface यह कथन किसका है ये सोरा का है किसका है ये सोरा का है फिर आता है सोरा को किसने हरा रसायन शास्त्री कहा बहुत मूचा ज़ाने वाला है तो ये गौगिन ने कहा था किसको सोरा को कहा था कि ये हरा रफायन सास्त्री है ठीक है आगे बढ़ते हैं आगे आता है 1899 में प्रकाशित यूजीन देलाकरा से नव प्रभावबाद तक ये पुस्तक के लेखक कौन है ये है पौल सिन्याख कौन है ये पौल सिन्याख है आगे नव प्रभावबाद का प्रवर्तन जार्ज सिवरा के चित्र एस्नियर्स पर इस्नानार्थी से हुआ इसी का एक अन्यनाम क्या है ये है इस्नान इस्थल है क्या है इस्नान इस्थल आगे बढ़ते हैं किसी रंग के साथ साथ छाया से उसके पूरक अथवा विरोधी रंग का भी दिखाई देना युग पादत्त का सिध्धान्त किसने प्रतिपादित किया था तो ये दिया था शेवरूल ने किस ने शेव रूल ने ठीक है आगे बढ़ते हैं विसलर के चित्र नॉक्टर्न इन ब्लैक एंड गोल्ड पर 1877 इस वी में किस ने टिपड़ी की थी कि थी कि चित्रकार ने रंग से भरा बरतन जनता के मुँँपर फेक दिया है किस ने की थी ये जॉन रसकिन ने अरे किस ने की थी जॉन रसकिन ने ठीक है आगे बढ़ते हैं रंगों का प्रकाशी ये मिस्रन किस से सम्बंदित है ये नव प्रभाववाद से ताहिती दीप पर चंजातियों का चित्रन करने वाले कलाकार कौन थे ये गौगिन थे कौन थे ये गौगिन थे वान गौग के साथ कुछ समय आरले में किस कलाकार ने व्यतीत किया था तो ये थे गौगिन आगे बढ़ते हैं आर्ट नुवो जिसे हम डेकोरेटिव आर्ट भी बोलते हैं समझेगा आर्ट नुवो जिसे हम डेकोरेटिव आर्ट भी बोलते हैं इसका प्रमुख प्रबड़ता कौन सा कलाकार था ये था वान दा वैल्दे कौन था ये वान्दा वेल्डे था कौन सा कलाकार जंगल के द्रश्यों के लिए विशेश प्रशिद है ये हैंडरी रूसो रूसो जो है वो जंगल के द्रश्यों के लिए विशेश प्रशिद है इंपोर्टन्ट है तो यहां ते हमने नव प्रभाववाद भी पढ़ लिया अब हम बढ़ते हैं इसी के आगे क्रम में उत्तर प्रभाववाद ये बताएं सभी को समझ में तो आ रहा है ना जैसा हम पढ़ा रहे हैं कहीं किसी को कोई का इंट्यूजन तो नहीं है आता है उत्तर प्रभाववाद पोस्ट इंप्रेस नेजम ठीक है पहले हमने इंप्रेस नेज में पढ़ाओ फिर हम पढ़ रहे हैं अब पोस्ट इंगलिस में बड़ा हो जाता है पहले हमने पढ़ा Impressionism फिर हम पढ़ा है पढ़ा हमने New Impressionism अब पढ़ेंगे हम Post Impressionism ठीक है तो आता है उत्तर प्रभाववाद शब्द का प्रियोग सबसे पहले किसने किया था 1906 इस वी में कला आलोचक रोजर फ्राइने किसने कला आलोचक रोजर फ्राइने ठीक है देखिए चित्र है देखिए ये चित्रे दिखाये गया है इस चित्र में क्या है देखते हैं इस चित्रे में दिखाए गया है तास के खिलाडी ठीक है? किसने बनाये है? शेजान ने बनाये है, पॉल शेजान ने कब 1894 से 95 के लगभग और कहां सुरक्षित किया गया है इसको? पेरिस में तास के खिलाडी पाल शेजान पेरिस में संग रहे है आगे बढ़ते हैं आगे आता है उत्तर प्रभाववादी कलाकार थे कौन? सेजान, वानगौग और गौंग ठीक है? ये तीनों उत्तर प्रभाववादी कलाकार थे पूछा जाता है सेजान की प्रेणा से जन्म हुआ था? किसका? घनवाद का सेजान की प्रेणा से किसका जन्म हुआ? घनवाद का उत्तर प्रभाववाद के जनक कौन थे? ये थे सेजान और आधुने कलाके प्रेणेता? ये भी सेजान है आगे बढ़ते हैं रंग परिप्रेक्ष है कलर इज पर्सपेक्टिव ये किसने कहा है? सेजान ने देखिए ये भी याद करना है आपको और ये भी कभी कभी हिंदी दे देता है और कभी कभी इंगलिस को भी हिंदी में कनवर्ट करके दे देता है तो रंग परिप्रेक्ष है किसने कहा? सेजान ने और color is perspective, ये कथन किसका है, ये भी सेजान का है, ठीक है, किसने सेजान को पिस्तॉल चित्रकार नाम दे कर निंदा की थी, ये एक कला समीक्षक थे, ठीक है, इन्होंने, मतलब एक कला समीक्षक थे, इन्होंने पिस्तॉल चित्रकार नाम दिया, किसको सेजान को, सलोदा रिफ्यूजेस नामक कला प्रदशनी की प्रथम समीक्षा किसने लिखी थी ये लिखी थी लो रायने किसने लो रायने आगे आगे रेखा में रंग की शक्ती होती है रेखा में रंग की शक्ती होती है लाइन है दा पावर ओफ कलर यह उक्ती किसकी है यह पॉल गॉंग ने कहा है ठीक है रेखा में रंगी की शक्ती होती है किसने कहा है गॉंग भाई सामने आधुनिक ओलंपिया मौडन ओलंपिया चित्र किसका है यह है शेजान का किसका है यह सेजान का फिर पूछा जा रहा है उत्तर प्रभाववादियों के प्रमुख चित्रकार कौन थे ये सेजान थे आदुने कला का पिता किसे कहा जाता है ये भी सेजान को कहते है आगे बढ़ते है इसनानमगन यूतियों के चित्रकार कौन है? ये सेजान है गाना सुनाई दे रहा है क्या आप लोगों को? आज पता नहीं सुबह से हमारे महले में क्या हो गया है कि बस गाने ही बज़ रहे हैं पता नहीं कौन सी खुसी आ गई है हो शकता है किसी का सेलेक्षन हो गया हो आप लोगों को भी ऐसे ही सेलेक्षन लेके बस टीजे बजाना है है ना? चलिए इसनानमगन यूतियों के चित्रकार कौन है? ये हैं शेजान ताश के खिलाडी दकार्ड प्लेयर्स चित्र किसने चित्रत किया है? सेजान ने देखिए सबी लोग टाइम से आये करिए ठीक है? इनमें से उत्तर प्रभाववादी कौन नहीं है? कुल मिलाकर याद रखना है कि जो बोनार है ये उत्तर प्रभाववादी में नहीं है ठीक है? ये याद रखना है आता है वान गॉग का वान गॉग का पूरा नाम पूछा है तो ये है विंसेंट वान गॉग ठीक है? आगे बढ़ते हैं आगे आता है डॉक्टर गैचिट ये चित्र किसने चित्रित किया है? वान गॉग ने आगे वर्स 1885 इसवी में तेल रंग से कैनवास पर निर्मित वान गॉग संग्रहाले एमस्टरडम में सुरक्षित पोटेटो इटर्स बहुत पूछे जाने वाला है पोटेटो इटर्स नामक प्रशिद चित्र किसका है? ये है वान गॉग का है पोटेटो इटर्स किसका है? ये वान गॉग का है ठीक है? दा पोटेटो इटर्स आलू भक्षी ये चित्रकार इसके चित्रकार कौन है वन गॉंग है अभी उपर देखा है आगे वर्स 1889 इसवी का तेल चित्र तारों भरी रात दा इस्टेरी नाइट का चित्रकार कौन था ये विंसेंट वन गॉंग था क्या था विंसेंट वन गॉंग फिर आ रहा है दा नाइट कैफे किस कलाकार की रचना है ये है वन गॉंग की फिर है वर्स 1885 इसवी में प्रशिद उपन्यास लास्ट फॉर लाइफ जीवन के लिए वासना इवनिंग इस्टोर इर्विंग इस्टोर ने किसके उपर लिखी थ वन गॉंग के सूर्य मुखी का चित्र किसने बनाया है वन गॉंग ने बनाया है किसने बनाया है सूर्य मुखी का चित्र वन गॉंग ने ठीक है देखे हम जितना पढ़ा रहे हैं इसको एक बार तो पढ़ी लेना है आँखों से देखकर पढ़ना है फिर दुबारा में जाता है confusion बहुत जाता होती है बच्चों को क्योंकि लगभग ये सारे टॉपिक एक जैसे हैं और बहुत मिक्सफ होते एकदम खिचडी टाइप की पक जाती है तो आपको क्या करना है सारे टॉपिक से के साथ जैसे आपने आज पढ़ा ये वाद पढ़ा है प्रभावबाद ठीक है तो पहले आप वीडियो को सुरू से लेकर लास्ट तक आँखों से देख लीजे ठीक है फिर दुबारा में क्या करना है उसी वीडियो को तुरंद नहीं सुबह देखा है प्रभावबाद अभी आप देख रहे हैं ठीक है अब आपको क्या करना है आज शाम को मतलब रात में जब सोने जाएं, या तो रात में देख लीजिए, या फिर अगले दिन दोपहर में या शाम में, उस वीडियो को साइड में चला कर, कान में हैटफोन लगा कर, आराम से आखे बंद करके बस सुनते जाएए, आप देखेंगे कि आपको सब कुछ याद हो गया है, बि कि हाँ मेरे माइन में सट हो गया है, तुरंत रिवीजन नहीं किया जाता है किसी भी चीज का, आज पढ़ा है, तो कम से कम 24 घंटे के बाद उसका रिवीजन करिए, तब माइन में सब सेट हो जाता है, ठीक है, तो बस हैटफोन लगाईए, और जब भी कभी फिर 8-10 दिन मे बारा दिन में जब आपको लगे भूल रहा है, एक बार फटाक से फिर सरी वीजन कर लो, दिमाग में सेट हो जाएगा, चलिए आगे बढ़ते हैं, वान गौक का प्रशिदी चित्र क्या है, संफलावर है, चित्र तीन ताहिती वासी का चित्रकार कौन है, ये पाल गौकिन हैं, आगे, आगे दे रहा है, उत्तर प्रभावबादी चित्रकारों में सर और प्रथम किस चित्रकार ने प्रतीक वादी चित्र बनाया था, आरंब किया था, ये गौकिन ने, त्री आयामी आकरतियों को दुई आयामी धरातल पर किस अंदोलन में रिखांकित किया गया, प्रतीक वाद में, आगे, सेजान की सबसे महत्वपूर उपलब्दी क्या है, घनत प्रस्चत करने वाले रंग से, मैं एक नई कला का आदी प्रणेता, प्रिमिट्यू हूँ, ये किस ने कहा है, ये सेजान ने कहा है, कि मैं एक नई कला का आदी प्रणेता हूँ, आगे फावबाद का सूत्रपाद किस ने किया है ये गौगन ने किया है अभी वेंजनावाद का सूत्रपाद किस ने किया है ये वान गौगन ने किया है पीला इसा किस की कृती है गौगन की है ये बहुत पूछा जाता है हम कहां से आते हैं, हम क्या हैं, हम कहां जा रहे हैं ये चित्र किसका है, ये गौगन का है, most important है, याद रखिएगा Maternity, three women on the sea shore, किसका चित्र है, ये गौगन का है किसका है ये, गौगन का है आगे चलते हैं, आता है किसके जीवन पर आधारित है, ये है गौगन के, पौल गौगन के आता है फिर next, गेहूं के खेत में कौवे, किसका चित्र है, वान गौग का है वान गौग के भाई का नाम क्या था, थियो फिर आता है next point, portrait of doctor कचेट कि चित्रकार कौन है, ये है वान गौग कि ब्लेट से अपना कान काटकर अपनी प्रेमिका के नाम था, रशेल जो एक वैशचा थी, उसको उपहार में दे दिया था, वान गौगने बताईए, अपना कान ही काटकर दे दिया कैसे कैसे महान कलागार है वो भी अपनी प्रेमिकों को दिया है अपनी पत्नी को देते तो बात अलग थी चलिए आगे आता है वान गौक द्वारा बनाये गया सूर मुखी का फूल कहां सुरक्षित है नेशनल गैलरी लंदन में 1988 इसवी में वान गौक का फील्ड ऑफ आईरिस नामक चित्रकुल कितने रुपए में बिगा था 21 करोन 23,60,000 रुपए में कितने महंगी बिगती थी न चलिए वान गौक इयर दा ट्रू स्टोरी पुस्तक के लेखक है कौन? बर्नाडेट मर्फी कौन है? बर्नाडेट मर्फी तुम्हारा विंसेंट नाटक के निर्देशक मुझे है कौन है? यह है सत्यबरत राउत प्रशिद प्रिंट मेकर और इलोन रेडाउन किस कलावाद से संबंदित है? उत्तर प्रभावाद आगे यहाँ से हमारी थियोरी कम्प्लीट हो जाती है अब जो question answer करने है वो हम question कल करवाएंगे ठीक है? जो optional यह question है क्योंकि काफी सारे है थियोरी भी काफी बड़ी थी तो question तो कम होंगे नहीं 75 question है तो इन questions को हम कल कम्प्लीट करवाएंगे ठीक है? तो बने रही है हमारे channel के साथ VFE education के साथ VFE education के साथ जिसने भी channel सब्सक्राइब न किया हो जल्दी से पटाक से कर दीशे और क्लास कैसी लग रही है सभी को? लाइक, कमेंट, शेयर, सब्सक्राइब सब कुछ कर दीशे ठीक है? अगर पसंद आ रही हो कोई जबर जस्ती नहीं है बाकि आप लोगों का प्यार मिल रहा है इतने काफी है हमारे लिए हाँ, चलिए चलिए, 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 शब्स चलिए फिर मिलते हैं कल क्लास कल नहीं, आज शाम को क्लास में ठीक है, शाम को बेटा, साम को चलिए तो फिर हाँ एक जो बताना था हमको साम को जो आठ बजे क्लास हमने स्टार्ट कर दी है आठ बजे सुपर्टेट, यूपीटेट, सीटेट जो भी दे रहा है या फिर अधर एक्जाम जहां पर हिस्ट्री आती है वहाँ पर शाम को आठ बजे MCQs होंगे तो सभी लोग उपस थे थो ठीक है चलिए फिर मिलते हैं साम को शाठ बजे